हेलो स्टूडेंट, आपका न्यू STUDY ZONE में स्वागत है। आज से हम एक न्यू सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसमें हम आपको हिंदी पढ़ाएंगे। आज का हमारा पहला टॉपिक है वर्णमाला। वीडियो अच्छी लगे तो आप सभी लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। आज का हमारा टॉपिक है वर्णमाला। वर्णमाला किसे कहते हैं? तो वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। तो क्वेश्चन अगर ये पूछे वर्ण वर्णमाला किसे कहते हैं, तो वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्णमाला हमारी दो भागों में विभक्त है, स्वर, व्यंजन। पहला है स्वर, दूसरा है अयोगवाह, तीन है टोटल। तीसरा है व्यंजन। क्लियर? ये जो आप देख रहे हैं छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी, छोटा उ, बड़ा उ, री, ए, आई, ओ, आओ, यहाँ तक, यानी आ से लेकर आओ तक ये हमारे क्या कहलाते हैं? स्वर कहलाते हैं। आ से औ तक हमारे क्या कहलाते हैं? स्वर कहलाते हैं ये सभी आपके। ठीक है, स्वर हमारे कितने होते हैं? ग्यारह होते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। तो स्वरों की संख्या कितनी है? ग्यारह। और अंग और आहा आपके क्या है? ये अयोगवाह है। अंग और आहा क्या है आपका? अयोगवाह। इतनी बात क्लियर। वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्णमाला तीन भागों में विभक्त है, स्वर, अयोगवाह, व्यंजन। स्वर कौन से हैं? छोटा आ से औ तक स्वर होते हैं। अयोगवाह कौन सा है? अंग से और आहा। उसके बाद बात करते हैं व्यंजन की। व्यंजन हमारे कहाँ से होते हैं? का से लेकर हा तक। सॉरी, इसमें हमारी पूरी सीरीज आई नहीं है। ठीक है, व्यंजन।
व्यंजन हमारे टोटल कितने होते हैं? तैतीस होते हैं। क्लियर? पहला जो वर्ग होता है इसे हम कहते हैं का वर्ग, क्योंकि पहला अक्षर क्या है? का है, इसलिए इसे क्या कहते हैं? का वर्ग। इसे क्या कहते हैं? चा वर्ग। नेक्स्ट टा वर्ग, फिर इसे क्या कहेंगे? ता वर्ग। ये है आपका पा वर्ग। क्लियर? तो का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग, पा वर्ग, ये आपके पांच वर्ग होते हैं, जिसमें टोटल पच्चीस क्या होते हैं आपके? पच्चीस वर्ड है इसमें टोटल, का से लेकर माँ तक। या रा ला वा, इसे कहते हैं अंतस्थ व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन। और ये जो का से लेकर माँ तक है यानी पच्चीस वर्ण, इन्हें क्या कहते हैं? स्पर्श व्यंजन। ये व्यंजन के प्रकार है, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, और ये आपका शा शा श हा, ये आपके क्या है? ऊष्म व्यंजन, ऊष्म व्यंजन। नेक्स्ट आपका जो बचा है वो है आपका संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन आपके कौन से होते हैं? कितने होते हैं? चार होते हैं। सॉरी, छ, त्रंग, या एंड श्रा। ये आपके कौन से व्यंजन है? संयुक्त व्यंजन है, संयुक्त व्यंजन। ठीक, तो व्यंजन हमारे कितने प्रकार के हो गए? चार प्रकार के हो गए। स्पर्श व्यंजन, स्पर्श व्यंजन का से लेकर माँ तक होते हैं, पच्चीस वर्ण होते हैं टोटल। का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, पा वर्ग, ता वर्ग, पा वर्ग, ये सारे आपके क्या है? स्पर्श व्यंजन है। या रा ला वा, ये आपके क्या है? अंतस्थ व्यंजन है। सा श सा हा, ये ऊष्म व्यंजन है। इनको पढ़ने का जो तरीका है वो भी यहाँ लिखा हुआ, शा स श सा हा, ठीक है। इन तीन शाह को लेकर बहुत बोलने में तकलीफ, मतलब बहुत ज्यादा डाउट करते हैं सब बच्चे, शाह कौन सा बना है, सपेरा वाला, षटकोण वाला और सपेरा वाला, षटकोण वाला और सलजम वाला। तो इसे सपेरा, षटकोण, सलजम ना कह के इसे क्या कहेंगे?
तालुषा, मूर्धशा या मूर्धन्यशा और ये आपका दंतशा, इनका उच्चारण स्थान है, ठीक है। इसके भी हम बात करेंगे उच्चारण स्थान की एक अलग वीडियो में। तो यहाँ से आपका व्यंजन का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। छत, त्रंग, क्या, श्रा, ये आपके संयुक्त व्यंजन होते हैं। और ये एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, छत, त्रंग, या यानी संयुक्त व्यंजन किस किन व्यंजनों से मिलकर बनते हैं। तो इसकी बात आगे करते हैं हम। जो आपका छत है वो आपका का और का पे हलंत है प्लस शा, इससे मिलकर बनता है। त्रंग आपका किससे मिलकर बनता है? त्रा प्लस रा, ता प्लस रा से। सतरंग ज्ञा, एक मिनट, ज्ञा आपका किससे मिलकर बनता है? जा प्लस इया। और श्रा आपका किससे मिलकर बनता है? शा प्लस रा। पहले वाले जो हैं उन सब में हलंत है, देखिए ध्यान से, का, ता, जा, शा, इन सब में हलंत है और बाद वाले में हलंत नहीं है। ऑप्शन आपको यहीं से कंफ्यूज कर देगा। मान लीजिए ये क्वेश्चन आया, इसका ऑप्शन क्या होगा? का प्लस श, का प्लस शा, का प्लस शा एंड का प्लस श। तो इन तीन, ये A option, B option, C, D, कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। ये दोनों एक ही हो गए, तो यहाँ पे कोई नहीं ऑप्शन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। क्लियर? तो आपको यहाँ तक बात क्लियर हो गई है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अब हमारे जो व्यंजन में आपने देखा होगा ब्रैकेट में ये डा के नीचे बिंदी और ढा से ढक्कन जो होता है इसके नीचे बिंदी, ये दोनों जो वर्ड हैं इन्हें क्या कहते हैं? उत्क्षिप्त व्यंजन कहते हैं, उत्क्षिप्त। और ये वर्ड जो है कभी किसी शब्द के प्रारंभ में नहीं आएंगे। जैसे सड़क है तो ये कहाँ बीच में आ रहा है, कभी भी इन वर्ड, इन वर्ड से कोई शब्द का प्रारंभ नहीं होगा, आप चाहे कोई भी देख लीजिए, ठीक है। ये इसकी एक खासियत है, मेन पॉइंट इसका ये है। तो इन्हें क्या कहते हैं? उत्क्षिप्त व्यंजन कहते हैं या इन्हें द्विगुणीय व्यंजन कहते हैं।
द्विगुणीय व्यंजन या द्विवर्गीय व्यंजन, कुछ भी कह सकते हैं, नाम है सबका अलग अलग ठीक है? अब कोई पूछे आपसे स्वर कितने होते हैं? ग्यारह होते हैं। व्यंजन कितने होते हैं? तैतीस होते हैं टोटल आपके। अयोगवा कितने हैं? अयोगवा कितने हैं? दो हैं, अंग और आहा, जिसमें अंग को हम क्या बोलते हैं? अनुस्वार और आहा को क्या बोलते हैं? विसर्ग बोलते हैं। अनुस्वार हमारे नाक से बोले जाते हैं और विसर्ग हमारा कंठ से बोला जाता है। ठीक? यहीं पे हम उच्चारण स्थान की बात कर लेते हैं। जो हमारा का वर्ग है वो कंठ से बोला जाता है। ये दिख नहीं रहा है, दूसरा कलर लेते हैं। जो का वर्ग है वो हमारा कंठ से बोला जाता है। जो चा वर्ग है वो तालु से, कंठ, तालु और टा वर्ग हमारा मूर्धा से भी, इसको रफ कर दे। टा वर्ग हमारा मूर्ध से या मूर्धन्य, ता वर्ग हमारा दंत से बोला जाता है, पा वर्ग हमारा ओष्ठ से। तो ये पांच स्पर्श व्यंजन जो थे हमारे पच्चीस, इनका उच्चारण स्थान क्लियर है। कोई पूछेगा खा गा आपका उच्चारण स्थान कौन सा है, तो कौन सा होगा? गन, कंठ होगा। धा का उच्चारण स्थान कौन सा है? मूर्धन्य। माँ का उच्चारण स्थान कौन सा है? ओष्ठ। इनका उच्चारण स्थान क्लियर हो गया, ठीक, ओके। इसके आगे बात करते हैं हम स्वर के प्रकार कितने होते हैं। ये स्वर और व्यंजन की हमने यहाँ बात कर ली, अब हम बात करते हैं स्वर के प्रकार की। स्वर के प्रकार, स्वर के कितने प्रकार होते हैं? तीन होते हैं। मेन इसके दो ही होते हैं, ठीक है, लेकिन आप कहीं भी बुक में देखेंगे तो तीन दिया है, प्लुत दिया, पर वो कोई वर्ड नहीं है। पहला है आपका ह्रस्व स्वर, दूसरा है दीर्घ स्वर।
और तीसरा है प्लुत स्वर। प्लुत स्वर। क्लियर? ह्रस्व स्वर कौन सा होता है? जिनके उच्चारण में कम समय लगता है। इसमें क्या होता है? कम समय लगता है। जिनके उच्चारण में कम समय लगता है उसे क्या बोलते हैं? ह्रस्व स्वर। हमारे ह्रस्व स्वर कितने हैं? छोटा आ, छोटी ई, छोटा उ और कौन सा एक बच्चा? री। ये हमारे किसमें आते हैं? ह्रस्व स्वर में आते हैं। ठीक है। दीर्घ स्वर कौन से होते हैं? जिनके उच्चारण में अधिक समय लगता है। तो इनके उच्चारण में कितना समय लगता है? अधिक समय लगता है उच्चारण में। ठीक है, उसके आगे आप लिख सकते हैं जिनके उच्चारण में अधिक समय लगता है उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। कौन कौन से होंगे आपके? बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ, औ। ठीक है, तो ये आपके कितने होते हैं संख्या में? ह्रस्व स्वर चार होते हैं और दीर्घ स्वर कितने होते हैं? सात होते हैं। इतनी बात क्लियर है। उसके बाद आता है प्लुत स्वर। इनकी डेफिनेशन यही है कि इनका प्रयोग हिंदी में ना होकर कहाँ होता है? संस्कृत में होता है। ठीक है, ये जो आपको एक ओम जो आप लिखते हैं ये वाला, इसे ही क्या बोलते हैं हम? प्लुत स्वर बोलते हैं। ठीक है, ये जो आ लिखते हैं ये, इसे क्या है हमारा प्लुत स्वर। तो इनकी कोई खास डेफिनेशन नहीं है, इतना कह सकते हैं हम दीर्घ स्वर से कम समय और ह्रस्व स्वर से ज्यादा समय जिनमें लगता है उन्हें ही क्या कहते हैं? प्लुत स्वर कहते हैं। क्लियर? ओके। ये जो हमने आपको स्वर के प्रकार बताए ये किसके आधार पर बताए हैं? ये हमारा है मात्रा या उच्चारण के स्थान पर, मात्रा या उच्चारण के स्थान पर, उच्चारण के आधार पर। क्वेश्चन पूछा जाएगा मात्रा या उच्चारण के आधार पर स्वर के कितने प्रकार हैं? तो तीन प्रकार हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, प्लुत स्वर। ठीक है, ह्रस्व स्वर कितने होते हैं? चार होते हैं। दीर्घ स्वर कौन से होते हैं? सात होते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं जीभ के प्रयोग के आधार पर। जीभ के प्रयोग के आधार पर तो जीभ के प्रयोग के आधार पर हमारे स्वर कितने प्रकार के होते हैं, ये स्वर के प्रकार का ही वर्गीकरण चल रहा है, ठीक है। ये दूसरा है मेरा। पहला कौन सा होता है? अग्र स्वर। दूसरा है आपका पश्च स्वर, या मध्य बोलते हैं हम पहले, अग्र, मध्य स्वर, और तीसरा हमारा है पश्च स्वर। अग्र स्वर हमारे कौन से होंगे? जिन स्वरों के उच्चारण में जीभ का अग्रभाग यानी आगे वाला भाग जी जीभ का लगता है, उन्हें क्या कहते हैं हम? अग्र स्वर कहते हैं। अपने मुंह से खुद आप बोल बोल के देखिए, छोटी ई को बोलिए ई, ई, ए, आई, तो आपको पता चलेगा ये जीभ का जो आगे वाला भाग है उन उसका ही क्या हो रहा है, यूज हो रहा है हमें बोलने में, ई ई ए आई, ठीक है। और मध्य स्वर में आपका आएगा आ, आ का जो उच्चारण स्थान है वो मध्य स्वर में आ रहा है। और जो बाकी जितने बच्चे हैं, बड़ा आ, इनकी आवाज देखेंगे आप, जहां आ बोल रहे थे उसके पीछे से आ रहा आ, नहीं नीचे से कंठ, ठीक है, आ, उ, ऊ। आप अपने आप बोल बोल के इसको करेंगे ना तो याद करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको। आओ बोल के ही आप अपने क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। तो अग्रस्वर ई ई ए आई, मध्य स्वर आ, पश्च स्वर आ, उ ऊ ओ औ। क्लियर? ये हमारा जीभ के प्रयोग के आधार पर हो गया है। दूसरा वर्गीकरण ये हमारा था। तीसरा वर्गीकरण हमारा है मुख द्वार यानी मुख विवर के खुलने के आधार पर। मुख विवर या इसे मुख द्वार भी बोल सकते हैं, मुख द्वार के खुलने के आधार पर, ठीक है। कौन कौन से होते हैं? पहला है आपका अर्ध संवृत। पहले विवर्त की बात कर लेते हैं, लाइन से ही चलते हैं। पहला है हमारा विवर्त, इसे इंग्लिश में बोलते हैं ओपन। विवर्त मतलब ओपन। दूसरा हमारा कौन सा है? अर्ध विवर्त। अर्ध विवर्त इसे बोलते हैं हाफ ओपन। तीसरा है आपका अर्ध संवृत।
इसे बोलेंगे हाफ क्लोज। और चौथा है आपका संवर्त, ये है क्लोज। ठीक, तो मुख विवर के खुलने के आधार पर आपके जो स्वर हैं कितने प्रकार के हैं? चार प्रकार के हैं। विवर्त स्वर, अर्धविवर्त स्वर, अर्ध संवृत स्वर, संवृत स्वर। अब बात करते हैं कि इन सब में आते कौन कौन से स्वर हैं। तो विवर्त का मतलब मैंने क्या बोला? ओपन। ठीक, जिन स्वरों के उच्चारण में मुख द्वार पूरा खुलता है, मुंह से बोलिए आ, बड़ा आ, तो आपको दिखेगा कि बड़ा आ बोलने में पूरा मुख क्या हो रहा है? खुल रहा है। आ बोलेंगे तो हाफ खुलेगा, तो वो किसमें आ जाएगा? अर्ध में आ जाएगा। ठीक है, तो विवर्त में सिर्फ एक ही है, बड़ा आ, आ, ए, पूरा मुंह नहीं खुल रहा है, आई, ओ या ओ, ओ में हमारा बंद हो रहा, आओ, आओ में हमारा क्या खुल रहा है? एक मिनट, वन मिनट। हम्म, तो आपका अर्ध विवर्त में कौन कौन सा आएगा? आ, ए, ए में देखो मुंह खुल रहा है, ए, आई, आओ। विवर्त में तो मैंने आ बता दिया। संवृत में कौन सा? आधा बंद, हाफ क्लोज में कौन सा आएगा? ए, ए, आए, आए में खुल रहा है मुंह, ठीक है, ए, ओ, हाफ क्लोज है, हाफ क्लोज बोले या हाफ ओपन बोले, ठीक है, ओ। और ये आपका संवृत में कौन सा आ जाएगा? ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ, ये सब आपके संवृत में आ जाएंगे। तो विवर्त में आपका बड़ा आ आएगा, अर्ध विवर्त में आ, ए, औ, अर्ध संवृत में ए और औ, संवृत में ई, ई, ओ, ओ। क्लियर? ये आपके मुख विवर के खुलने के आधार पर क्या हो गए? स्वर हो गए। क्लियर? एंड एक लास्ट बचा है आपका, ओष्ठ के आधार पर पूछा जाता है, उसको भी यहीं पे कर लेते हैं। चौथा है हमारा ओष्ठ के आधार पर।
ओष्ठ के उच्चारण के आधार पर कितने होते हैं हमारे? दो होते हैं। पहला है व्रतोमुखी, दूसरा है आवृतमुखी। व्रतमुखी कौन सा होता है? जिन स्वरों के उच्चारण में ओष्ठ जो है व्रतमुखी या गोलाकार होते हैं। आप अपने मुंह से बोलिए ऊ, ऊ, ओ, आओ। एक औ जो होता है ये औ, ये भी आपका इसी में आ जाता है, व्रतमुखी में ही आ जाता है। आवृतमुखी में कौन से आ जाएंगे? जिसमें बोलने पे व्रतमुखी यानी गोलाकार नहीं होता है। तो आ, आ में कहीं मुंह गोलाकार हुआ? नहीं। आ नहीं हुआ। ई, ई, ए, आई नहीं हो रहा ना, तो गोलाकार होगा तो उसे व्रतमुखी कहेंगे, गोलाकार नहीं बोलने पे होगा मुख तो उसे क्या कहेंगे? आवृतमुखी कहेंगे। क्लियर? ये हमने स्वर का वर्गीकरण पढ़ लिया सारे आधार पर। उसके बाद मैंने आपको जो स्वर का उच्चारण स्थान बता देते हैं। हेडिंग है आपकी स्वर का उच्चारण स्थान। व्यंजन के तो स्पर्श व्यंजन का आपका हो गया था, स्वर की बात कर लेते हैं। तो जहाँ आपका आ और आ है, इसका उच्चारण स्थान क्या है? कंठ है। कंठ है। छोटी ई और बड़ी ई का उच्चारण स्थान क्या है? तालु। तालु, ई ई, उ ऊ। छोटा उ और बड़ा उ का उच्चारण स्थान क्या है आपका? ओष्ठ। उ ऊ। री का उच्चारण स्थान आपका क्या है? मूर्धन्य। और कौन सा बच्चा? ए एंड आई, इनका उच्चारण स्थान क्या है? कंठ, तालु, यानी कंठ और तालु ये दोनों जगह जो है स्पर्श होते हैं। और आपका ओ औ का उच्चारण स्थान है कंठ ओष्ठ। ओ, औ, ओठ भी होती हैं गोल और कंठ से आवाज़ निकलती, तो ये किसमें आ जाएगा आपका? कंठ ओष्ठ में। ठीक है, संस्कृत में एक पूरा फॉर्मूला है इचुरेशा नाम वगैरह वाला, तो वो मैं आपको एक अलग से शॉर्ट वीडियो में दे दूंगी। ठीक है, तो छोटा बड़ा कंठ से, छोटी बड़ी तालु से, छोटा उ बड़ा उ ओष्ठ से, वी आपका मूर्धन से, ए ऐ कंठ तालु से, ओ औ कंठ ओष्ठ से। ऐसे दो तीन बार आप बोल बोल के इसको देखिएगा, अपने आप ये याद हो जाएंगे। ठीक है, उसके बाद आपको अंग तो बता दिया था मैंने, ये क्या होता है? अनुस्वार होता है। अंग और आ है क्या? अयोगवाह है। अंग आपका अनुस्वार होता है और आहा आपका विसर्ग होता है। ठीक है, जैसे मंगल, और इनका उच्चारण, अनुस्वार का उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? नाक से। मंगल, जंगल, पंकज, तो ये सब किसमें आ जाएंगे? अनुस्वार यानी नाक से बोले जाएंगे। और ये आहा वाला यानी विसर्ग का उच्चारण स्थान इसका कहाँ से होगा? कंठ से होगा। कंठ। प्रातः, प्रातः, दुख, अंतःकरण, ये सब क्या होगा? कंठ से इसका उच्चारण होगा। क्लियर? उसके बाद एक और है अनुनासिक। अनुनासिक कौन सा होता है? अनुनासिक, चंद्रबिंदु का नाम आपने सुना होगा। चंद्रबिंदु कहाँ से होता है? बोला जाता है अनुनासिक, यानी नाक व मुंह दोनों से। इसका उच्चारण स्थान क्या है? नाक व मुंह दोनों से बोला। गांव, एग्जाम्पल बोलो गांव, तो नाक और मुंह दोनों से इसकी उच्चारण स्थान इसका निकलता है। ठीक है, तो अनुनासिक में आपका चंद्रबिंदु आता है, नाक व मुंह से बोला जाता है। एग्जाम्पल में आपको गांव बता दिया। ये आपका पूरा स्वर हो गया कंप्लीट। वर्णमाला एक बार हम पूरा रिवाइज कर लेते हैं, हमने आपको कितना पढ़ाया है। वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। तीन भागों में विभाजित विभाजित है, स्वर, अयोग व व्यंजन। स्वर आपके कितने होते हैं? आ से औ तक ग्यारह टोटल होते हैं। अयोगवाह दो होते हैं, अंग और आहा। ये स्वर के ही पार्ट है। अगर ये पूछा जाए मूल रूप से कितने होते हैं तो ग्यारह टोटल पूछा जाता है, तो ये दोनों भी ऐड हो जाते हैं। ये डिपेंड करता है आपके पास ऑप्शन कौन सा है। ठीक है, एंड व्यंजन। व्यंजन क्या होता है? का से पूरे आपके शा तक है पूरा। टोटल कितने हैं? तैतीस व्यंजन है। व्यंजन टोटल कितने हैं? तैतीस है। का से लेकर माँ तक स्पर्श व्यंजन होते हैं ये पूरे आपके। का से लेकर माँ तक, यानी का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, पा वर्ग और ता वर्ग, ये सब आपके क्या है? स्पर्श व्यंजन है। इनका उच्चारण स्थान भी मैंने बता दिया, का वर्ग कंठ से, चा वर्ग तालु से, टा वर्ग मूर्धन से, ता वर्ग दंत से, पा वर्ग ओष्ठ से बोला जाता है। एंड या रा ला व ये आपके क्या है? अंतस्थ व्यंजन है। शा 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 हा ये आपके ऊष्म व्यंजन है, चार होते हैं। संयुक्त व्यंजन भी हमारे चार हैं, छ त्रंग या श्रा। फिर संयुक्त व्यंजन किन स्वरों से, किन व्यंजनों से मिलकर बने हैं, उसकी बात हमने की। छत आपका कौन किससे मिलकर बनता है? का और शा से। त्रा आपसे किससे मिलकर बनता है? ता और रा से। ज्ञा, जा प्लस इया से, श्रा, सा और प्लस रा से मिलकर बनता है। स्वर कितने होते हैं? ग्यारह व्यंजन, तैतीस। और ये डा और ढा जिसके नीचे बिंदी लगी है, इन्हें क्या कहते हैं? उच्छिप्त व्यंजन कहते हैं या द्विगुणीय व्यंजन भी कहते हैं। इन दोनों व्यंजनों से कोई भी शब्द प्रारंभ नहीं होगा, ये बात याद रखिएगा। आयोग व कितने हैं? दो हैं। नेक्स्ट हमने क्या पढ़ा? स्वरों के प्रकार पढ़े हैं, ठीक है। इसमें स्वरों के प्रकार में हमने पहला क्या पढ़ा? मात्रा या उच्चारण के आधार पर। स्वर के कितने प्रकार होते हैं? तीन होते हैं। पहला है ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, प्लुत स्वर। ह्रस्व स्वर कौन सा होता है? जिसको उच्चारण में कम समय लगता है उसे ह्रस्व स्वर कहते हैं। छोटा, बड़ी, छोटा, छोटी, छोटा और ये आपके चार ह्रस्व स्वर हैं। देन दीर्घ स्वर कौन सा है? अधिक समय जिसमें लगता है उच्चारण में। कौन कौन से हैं? बड़ा आ, बड़ी ई, छोटा ओ, ए, आई, ओ, औ, सात होते हैं होते हैं टोटल दीर्घ स्वर। प्लुत स्वर ओम, जिनको दीर्घ स्वर से कम और ह्रस्व स्वर से ज्यादा समय लगता है उन्हें हम प्लुत स्वर कहते हैं। फिर दूसरा हमने क्या आधार बना था? जीभ के प्रयोग के आधार पर स्वरों के प्रकार कितने हैं? तीन है, अग्रस्वर, मध्य स्वर, पश्च स्वर। अग्र स्वर कौन सा होता है? छोटी, बड़ी, ए, ऐ, ये आपका अग्र स्वर है। मध्य स्वर आ है, पश्च स्वर आ, उ, उ, औ, ओ, औ, ये आपके क्या है? पश्च स्वर है। नेक्स्ट फिर हमने बात की थी तीसरा पॉइंट, मुख विवर या मुख द्वार के खुलने के आधार पर कितने प्रकार के? चार, विवर्त, अर्ध विवर्त, अर्ध संवृत, संवृत। विवर्त कौन सा है? बड़ा आ। अर्ध विवर्त कौन सा है? छोटा आ, ए, ओ, औ, सॉरी। अर्ध संवृत कौन सा है? ए, औ। संवृत कौन सा? ई, ई, उ, उ, ये आपके संवृत हो गए। चौथा हमने बात की थी ओष्ठ के उच्चारण के आधार पर, जो दो प्रकार के होते हैं, वृत्तमुखी और आवृतमुखी। वृत्तमुखी हमारा होता है जिनको बोलने पर मुख कैसा हो जाए? गोलाकार हो जाए, उ, उ, ओ, ओ, अ अ, ये हमारे मुख बोलने पर कैसा हो रहा है? गोलाकार हो रहा है। आवृतमुखी जिनका उच्चारण में मुख गोलाकार ना हो। आ आ, ई ई, ए, ऐ, ये क्या हो रहा है? मुख गोलाकार नहीं हो रहा, तो ये हमारे वृत्तमुखी और आवृतमुखी हो गए। देन हमने पढ़ा स्वरों का उच्चारण स्थान पढ़ा, बड़ा आ और छोटा आ कंठ से, छोटी ई बड़ी तालु से, छोटा उ बड़ा ओष्ठ से, री आपका मूर्धन्य से, ए ऐ कंठ और तालु से, ओ औ कंठ और ओष्ठ से बोला जाता है। फिर जो अनुस्वार था आपका अयोगवाह, उसमें दो प्रकार के होते हैं, अनुस्वार और विसर्ग। अंग जो है आपका वो नाक से बोला जाता है और जो आहा है आपका यानी विसर्ग उसे कंठ से बोला जाता है। एंड अनुनासिक यानी चंद्रबिंदु को कहाँ से बोला जाता है? नाक व मुंह से बोला जाता है। ये हमने आपसे स्वर के बारे में सारी चीजें बात की है। कल हम व्यंजन के बारे में बात करेंगे। व्यंजनों का उच्चारण स्थान मैंने आपको बता दिया है, लेकिन अभी कुछ रह गया, उसको हम स्टार्टिंग से एक नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। वीडियो अच्छी लगी है तो आप चैनल को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you.